आज हम बनाएँगे आलू दम बिरयानी। इससे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, लेकिन जितना सिंपल है खाने में भी उतना ही टेस्टी है। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। अगर आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये हमने लिया है दो कप चावल। चावल को हमने भिगो के रखा था आधे घंटे तक। इसके बाद ये हमने पानी गर्म करके रखा है एक बाउल में, उसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, एक टुकड़े दालचीनी, चार हरी इलायची, चार से पाँच काली मिर्च, चार पाँच लौंग, एक स्टार यानी चक्री फूल, एक हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा, एक टुकड़े नींबू का रस। नींबू का रस डाल देंगे ताकि जो चावल हमारे एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं, खिले खिले रहेंगे, इसलिए हम इसमें नींबू का रस ऐड करते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, यानी जितना आपका चावल है उसी हिसाब से आप नमक इसमें ऐड कर लीजिए। चाहे आप चावल को डालने के बाद इसके बाद भी नमक ऐड कर सकते हैं, पहले भी नमक ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लीजिए। अब चावल को जो हमने भिगो कर रखा था उसे धो लीजिए और इसे डाल दीजिए। गर्मा गर्म इसे डाल दीजिए और इसे अच्छे से उबालने दीजिए और चावल को पकने के लिए छोड़ दीजिए। ये पंद्रह बीस मिनट में आराम से चावल पक के तैयार हो जाती है, क्योंकि हमने पहले भिगो के रखा था। तो ये पकने के बाद इस तरह पानी को छान लीजिए। छानने के बाद इसे रख लीजिए साइड करके। ये देखिए हमने भी छान लिया है। अब इसे साइड कर लेते हैं। दोबारा हमने गैस ऑन करके कढ़ाई गरम कर लिया, उसी में हम डाल लेंगे तेल। अब ये हमने तीन बड़े बड़े प्याज हमने काट के रखा था, उसे हम डाल लेंगे और हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे हम पकाएँगे। और ये देखिए हमारे हम हल्की सी ब्राउन कलर सी हो गई है। अब इसे हम निकाल के एक प्लेट में रख लेते हैं। प्याज को अगर आप जल्दी पकाना चाहते हैं तो थोड़ी सी नमक इसमें डाल दीजिए। नमक डाल देने से प्याज जल्दी से पक जाती है। और ये देखिए हमारे प्याज हो गए है फ्राई। और ये हमने चार आलू हमने इस तरह से काट के रखा है, उसमें हम डाल लेंगे दही।
हमारा काम जल्दी जल्दी हो, इसीलिए सभी को हमने पहले से ही काट करके तैयार करके रखे थे, इसीलिए हम पास इसमें दिखा रहे हैं। और दो चम्मच डाल लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन पेस्ट में थोड़ी सी हल्दी पाउडर, जीरा सरसों डाल के हम रखते हैं ताकि ज़्यादा दिन रख सके। और ये हमने इसमें ऐड करें हरी मिर्च। चार हरी मिर्च को हमने हल्की दरदरा कूट लिए थे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, हाफ़ चम्मच गरम मसाला और चार हरी इलायची। हरी इलायची को हल्की दरदरा हमने कूट लिए थे। जो प्याज हमने फ्राई करके रखा था उससे भी थोड़ी ऐड कर लेनी है, उसे हमारे टेस्ट बहुत अच्छी आती है। अब स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लीजिए, आपको जितना नमक पसंद है उस हिसाब से। आप इसमें ऐड कर लीजिए तेल, दो से तीन चम्मच इसमें तेल डाल दीजिए। हमने दो चम्मच इसमें डाल रहे हैं। आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसे आप आधे घंटे तक ऐसे ही रख के सकते हैं, आते हैं ढक के। हमने इसे तुरंत बना रहे हैं। ये हमने एक बड़ी सी पतीले लिए हैं, उसी में हम डाल लिए तेल। अब इसमें हम डाल लेंगे आलू। आलू मिक्सचर जो हमने तैयार किया है उसे डाल देंगे। अब इसे धीरे धीरे इसे धीमी आंच में इसे भूनते हुए पकानी है। और ये देखिए हमारा ये पक गया है। अब इसमें डाल दीजिए चावल। जो चावल हमने पका के रखा था छान के, उसे डाल देनी है पहले। अच्छे से चारों तरफ अच्छी तरह से फैला के इसमें डाल दीजिए। अब ऊपर से डाल लीजिए प्याज, जो फ्राई करके हमने प्याज रखा था उसे डाल लेनी है। अब इसमें ऐड कर लीजिए धनिया के पत्ते और पुदीना के पत्ते। इसे हमने थोड़ी सी बारीक काटे हैं, आप चाहे तो थोड़ी बड़े पीसेस में इसे काट के डाल सकते हैं। इसे ये तो गल जाता है। अब इसमें दोबारा फिर से हम डाल लेंगे चावल। जो चावल को हमने पका के रखा था उसके ऊपर फिर डाल लेनी है। और जो केसर हमने दूध में भिगो के रखा था उसे डाल देनी है। फिर डाल दीजिए प्याज। आपको जितना लेयर बनाना है आप अपने पसंद के हिसाब से इसे लेयर कर सकते हैं। जितना भी आपको बनाना है, दो तीन लेयर जितना भी आपको करना है उस हिसाब से आप इसमें कर सकते हैं। उसी हिसाब सेम प्रोसेस, फिर दोबारा धनिया के पत्ते, फिर से पुदीना के पत्ते, इसी तरह हम डालते जाते हैं। फिर केसर वाला दूध फिर डाल दीजिए।
और ये हमने केसर वाला दूध इसमें डाल दिए। अब इसे हम कवर करके 20 मिनट तक इसे धीमी आंच में पकने के लिए छोड़ देंगे। ध्यान रहे हाई फ्लेम में ना करें, हाई फ्लेम में पकेंगे तो जल्द जल सकता है, इसीलिए धीमी आंच पे ही पकने देनी है। बीस मिनट बीस मिनट बाद ये देखिए हम खोल के देख रहे हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा से हमारा पक के तैयार हो गया है आलू दम बिरयानी। अब इसे हम निकालते हैं, मुझे तरह नहीं जा रहा है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। पहले गर्मा गर्म चूल्हे के ऊपर से ही हम निकाल के दिखा रहे हैं। अब इसे हम प्लेट में निकाल के दिखाते हैं। मुझे बहुत टेस्टी लगता है वेज दम, जब ये हम बिरयानी बनाते हैं तो मुझे बहुत अच्छी लगती है, तो इसलिए हम चूल्हा से पहले निकाल रहे हैं। ये देखिए कितना अच्छा से हमारा पक के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर, बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत जल्दी बन के तैयार होता है। आपने देखा झटपट इसे आप बना के आप तैयार कर सकते हैं, कोई झंझट नहीं, कोई लेट नहीं होता, जल्दी से ही तैयार हो जाता है। और ये देखिए हम निकाल के दिखा रहे हैं, देखिए कितना सुंदर से हमारा ये पक के तैयार है। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.